चुका है, एक चीज उसमें रह गई थी एलिंगन डायग्राम। तो थोड़ा सा मैं एलिंगन डायग्राम के बारे में आपको एक्सप्लेन करूंगा, क्या होता है, किस चीज के बारे में ग्राफ बनता है, क्वेश्चन किस तरह से आते हैं और इस डायग्राम को आपको किस तरह से समझना है। शॉर्ट वीडियो होगा 10 से 15 मिनट के बीच का। तो चलिए देखते हैं क्या-क्या एलिंगन डायग्राम में होता है। तो जैसा आपने NCERT में देखा होगा, इस तरह का एक एलिंगन डायग्राम हमें दिखता है। बहुत सारी लाइनें इसमें ऊपर नीचे जा रखी हैं, तो इन लाइनों का मतलब हम देखेंगे और जो इसमें मेटल के ऑक्साइड और मेटल लिखे इनका मतलब क्या होता है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको यह समझना है कि जो एलिंगन डायग्राम है वो किस किस के बीच बनता है। तो बच्चों एलिंगन डायग्राम जो है वो गिब्स फ्री एनर्जी यानी डेल्टा जी और टेम्परेचर के बीच बनता है। देखो ये टेम्परेचर नीचे लिखा है और ये इधर जो है डेल्टा जी है, और आपने थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ा होगा डेल्टा जी क्या होता है, गिब्स फ्री एनर्जी, ठीक है। अच्छा एक और चीज, ये जो नीचे की वैल्यू है इसका मतलब डेल्टा जी ज्यादा माइनस है और ऊपर जाते जाते हैं तो डेल्टा जी जीरो की तरफ जाता है, यानी नेगेटिव कम होता है। तो नीचे आएंगे तो डेल्टा जी ज्यादा नेगेटिव, ऊपर जाएंगे तो डेल्टा जी पॉजिटिव होगा, धीरे धीरे नेगेटिव कम होता जाएगा और जीरो तक जाएगा, यानी पॉजिटिव होता जाएगा। तो ये डेल्टा जी जीरो, क्लियर। अब एलिंगन डायग्राम का क्या फायदा है, देखो तो जो एलिंगन डायग्राम है वो हमें ये बताता है कि किसी और का जब हम थर्मल रिडक्शन करते हैं तो कौन सा रिड्यूसिंग एजेंट उसके लिए बेस्ट होता है और किस टेम्परेचर पर कौन से रिड्यूसिंग एजेंट की उसको जरूरत पड़ेगी। पहले ये बात होती है। दूसरी ये बात होती है कि हम इसमें मोस्टली दो तरह के रिड्यूसिंग एजेंट यूज करते हैं, कार्बन एंड कार्बन मोनोऑक्साइड, है ना। आप देखोगे तो कार्बन और कार्बन मोनोऑक्साइड दोनों ही रिड्यूसिंग एजेंट है, लेकिन बच्चों टेम्परेचर के अकॉर्डिंग इनकी रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी चेंज होती रहती है। तो एलिंगन डायग्राम हमें यह भी बताता है कि किस टेम्परेचर कौन सा बेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट होगा, ये तो मालूम। एक और चीज इस डायग्राम से हम मालूम कर सकते हैं कि कौन सा मेटल किस दूसरे मेटल को आसानी से रिड्यूस करेगा, ये भी हम सब इसमें मालूम करेंगे, ठीक है बच्चों। तो चलो सबसे पहले ये समझते हैं कि ये ग्राफ बनता कैसे है, ये ग्राफ बनता कैसे है। देखो ये लाइन, कुछ लाइन आपको दिख रही होंगी नीचे की तरफ है, देखो ये वाली लाइन जो है नीचे की तरफ है एग्जैक्टली, है ना। कुछ लाइन ऊपर की तरफ है, ये वाली लाइन ऊपर की तरफ है, कुछ लाइन स्ट्रेट लाइन है। तो हम समझते हैं कि ये लाइन इस तरह क्यों आई, क्यों लाइन ऊपर गई, क्यों लाइन स्ट्रेट आई और क्यों लाइन नीचे की तरफ आई, ठीक है। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट टर्म्स आता है एंट्रोपी। आपने थर्मोडायनेमिक्स में पढ़ा होगा कि जो डेल्टा जी है और एंट्रोपी के बीच क्या रिलेशन होता है। देखो delta G equal to change in enthalpy, delta H का मतलब, टी का मतलब टेम्परेचर और डेल्टा एस का मतलब होता है एंट्रोपी, ठीक है। अब अगर इसको हम सॉल्व करेंगे बच्चों तो डेल्टा जी और डेल्टा एस के बीच में क्या रिलेशन होता है अब मैं आपको बताने वाला हूं। देखिए यहां पर लिखा है अगर एंट्रोपी बढ़ेगी यानी रैंडमनेस बढ़ेगी तो डेल्टा एस क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो बच्चों जब डेल्टा एस पॉजिटिव होता है तो डेल्टा जी नेगेटिव होगा। ध्यान रखना, डेल्टा एस और डेल्टा जी के बीच क्या रिलेशन है। इफ इंक्रीज रैंडमनेस, यानी डेल्टा एस की वैल्यू अगर पॉजिटिव होगी तो बच्चों उसके परिणाम स्वरूप डेल्टा जी की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव होगी। तो डेल्टा जी जितना पॉजिटिव होता जाएगा डेल्टा जी उतना ही नेगेटिव होता जाएगा। क्लियर? यानी अगर रैंडमनेस या डिसऑर्डर बढ़ेगा तो डेल्टा जी उतना ही नेगेटिव होगा। ठीक, अब हम लेते हैं इस नीचे वाली लाइन को। देखो ये वाली लाइन आप देखिए, ये वाली कौन सी, सी और O2 वाली लाइन। तो देख लेते हैं, यहाँ पे रिएक्शन लिखे two C plus O two और आगे है टू सी ओ। अब यहाँ पर देखिए कि एंट्रोपी किस तरह से चेंज हो रही है। अगर हम रिएक्टेंट की बात करें तो रिएक्टेंट में केवल O2 एक गैसियस प्रोडक्ट है, जबकि प्रोडक्ट में गैस दो मोल है। यहाँ पे देखो, यहाँ पर गैस का केवल एक मोल है और यहाँ पे जो है कार्बन मोनोऑक्साइड गैस के दो मोल है। ठीक है, इसका मतलब जो डेल्टा एस है वो बढ़ रहा है तो उसकी पॉजिटिव वैल्यू बढ़ रही है, रैंडमनेस बढ़ रही है। ठीक है, दो मोल का रैंडमनेस ज्यादा और एक मोल का एंट्रोपी कम, मालूम है आपको। ठीक है, तो एंट्रोपी बढ़ रही है, तो बच्चों जब एंट्रोपी बढ़ेगी तो डेल्टा जी की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव होगी। तो ग्राफ कहाँ आएगा, नीचे की तरफ आएगा। देखो नीचे नेगेटिव है, तो एंट्रोपी बढ़ने से डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव होगी तो ग्राफ होगा नीचे। तो इसीलिए जो है कार्बन को हम ऑक्सीजन के साथ ट्रीट करेंगे तो कार्बन मोनोऑक्साइड का जो ग्राफ होगा वो नीचे आएगा। क्लियर? अब बात करते हैं स्ट्रेट लाइन की, ये वाली, ये वाली लाइन की बात करते हैं। ठीक है, देखो C plus O two C O two. ठीक है, अगर हम रिएक्टेंट की बात करें तो केवल O2 इसमें गैस है, एक मोल O2 है। ठीक है, और प्रोडक्ट की बात करें तो यहां पर भी एक मोल O2 है। ठीक है, तो इसका मतलब जो डेल्टा एस है उसकी वैल्यू चेंज नहीं हो रही है, no change in the delta S. तो जब कोई चेंज नहीं होगा तो डेल्टा जी की वैल्यू में भी कोई चेंज नहीं होगा, तो इसका जो ग्राफ होगा वो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन आएगा। क्लियर? तो ये स्ट्रेट लाइन आ गया क्योंकि एंट्रोपी में कोई चेंज नहीं हो रहा है। ठीक है, अब तीसरी टाइप की लाइन देखते हैं जो ऊपर से नीचे की जा रही है। ठीक हो, देखो मान लीजिए मैं ये वाली ले रहा हूं, एमजी वाली, ये ऊपर जा रही है। ठीक है, तो तीसरा है हमारे पास Mg plus O two, यहाँ पे two M G plus O two और यहाँ पे है two M G O magnesium oxide बनाता है। ठीक है, देखिए बच्चों अगर हम रिएक्टेंट की बात करें तो यहाँ पर एक गैस का मोल है, जबकि यहाँ पर ये सॉलिड है, है ना, और ये भी सॉलिड है।
तो इस समय प्रोडक्ट में कोई भी गैस प्रोडक्ट नहीं है, तो इसका मतलब यहाँ पे डेल्टा एस की वैल्यू डिक्रीज होगी, ठीक है। और जब बच्चों डेल्टा एस की वैल्यू डिक्रीज होगी, डेल्टा जी क्या होगा, पॉजिटिव होगा, ये तो हुआ ना, डेल्टा जी बढ़ जाएगा यानी पॉजिटिव की तरफ जाएगा, तो ये ग्राफ कहां जाएगा, ऊपर की तरफ जाएगा। देखो डेल्टा जी की वैल्यू पॉजिटिव जा रही है, समझ में आ रही बात। तो बोलने का मतलब है कि डेल्टा जी की वैल्यू कम या ज्यादा होगी, नेगेटिव और पॉजिटिव होगी, डिपेंड करेगा कि एंट्रोपी का चेंजेस कैसे हो रहा है। अगर प्रोडक्ट की एंट्रोपी रिएक्टेंट से ज्यादा है तो डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव आएगी, जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड में। और अगर बच्चों रिएक्टेंट की एंट्रोपी ज्यादा है, प्रोडक्ट की एंट्रोपी कम है, तो डेल्टा जी की वैल्यू पॉजिटिव की तरफ जाएगी, जैसे एमजीओ, यहाँ के रिएक्टेंट की एंट्रोपी ज्यादा है, प्रोडक्ट की एंट्रोपी कम है। और अगर रिएक्टेंट और प्रोडक्ट की एंट्रोपी बराबर है तो डेल्टा जी की वैल्यू में कोई भी अंतर नहीं आएगा, यानी कर्व जो है स्ट्रेट लाइन जाएगा, जैसे C plus O two वाला। क्लियर हो गया? तो इस तरह से यह कर्व बनता है, ठीक है। आगे बढ़े, अब इसको थोड़ा और एक्सप्लेन करते हैं। अब बात करते हैं कि ये Mg नीचे क्यों है और एल्यूमिनियम का जो ग्राफ है, जो लाइन है ऊपर क्यों है, Zn की इतनी ऊपर क्यों है, CO की इतनी ऊपर क्यों है, ठीक है। अब देखो यहां पर एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आता है कि जो हमारे पास डेल्टा जी है, delta G minus N F E naught cell, एक ही रिलेशन है डेल्टा जी के बीच में और इलेक्ट्रोड पोटेंशियल के बीच में, है ना। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बताने वाला हूं। डेल्टा जी और इलेक्ट्रोड पोटेंशियल के बीच में क्या रिलेशन है, ये रिलेशन है, तो ये माइनस होता है, ठीक है। तो बच्चों अगर इसको आप सॉल्व करोगे तो ई नॉट सेल जो है, ई नॉट सेल जो है पॉजिटिव आता है, the value of E naught cell positive if delta G negative, ठीक है। यानी ई नॉट सेल की वैल्यू जितनी ज्यादा पॉजिटिव होगी, डेल्टा जी की वैल्यू उतनी ज्यादा क्या होगी, नेगेटिव होगी। तो हम ये मान सकते हैं कि जिन मेटल की E naught cell value positive होती है, they are very good reducing agent, मानते हैं ना हम। आपने इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज पढ़ा होगा, जैसे लिथियम है, लिथियम की इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वैल्यू सबसे ज्यादा पॉजिटिव होगी, इसका मतलब लिथियम सबसे अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है। तो जैसे जैसे ई नॉट सेल की पॉजिटिव वैल्यू बढ़ेगी, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल पॉजिटिव होगा, उतना अच्छा वो रिड्यूसिंग एजेंट होता है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि डेल्टा जी जितना नेगेटिव होगा, अब डेल्टा जी की बात करते हैं, ठीक है, डेल्टा जी जितना नेगेटिव होगा वो उतना अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होगा, ये बोल सकते हैं हम, ठीक है। तो अब यहां देखिए, देखो।
यहां पर अगर हम Mg की बात करें तो Mg का ग्राफ ये देखो नीचे है ग्यारह हजार केल्विन, एल्यूमिनियम का ग्राफ इससे थोड़ा सा ऊपर है, ये ऊपर की तरफ जा रहा है। इसका मतलब डेल्टा जी की वैल्यू इन मेटल के लिए कम हो रही है। तो अगर डेल्टा जी की वैल्यू जिस मेटल के लिए जितनी नेगेटिव होगी, इसका मतलब हम मान सकते हैं वो उतना अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, क्योंकि उसकी ई नॉट वैल्यू उतनी ज्यादा पॉजिटिव होगी। ठीक है, तो सिंपल सी बात है कि अगर एलिंगन डायग्राम में किसी का ग्राफ नीचे है, किसी की लाइन नीचे है, तो इसका मतलब उसका डेल्टा जी उतना ज्यादा नेगेटिव है। तो जितना ज्यादा वो उस डेल्टा जी नेगेटिव होगा वो उतना अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होगा। ठीक है, increase the value of delta G in negative sign, increasing reducing power. ठीक है, और रिड्यूसिंग पावर किसकी ज्यादा होगी, जो बिलो the graph होगा, जो ग्राफ में नीचे होगा, बिलो इन द ग्राफ, तो वो अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होगा। अब देखिए यहां पर अगर मैं एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम का कंपैरिजन करूं तो मैग्नीशियम का ग्राफ नीचे है, एल्यूमिनियम का ग्राफ ऊपर है, यानी मैग्नीशियम की लाइन नीचे है, एल्यूमिनियम की लाइन ऊपर है। इसका मतलब मैग्नीशियम का डेल्टा जी ज्यादा नेगेटिव है, एल्यूमिनियम का डेल्टा जी कम नेगेटिव है। तो हम ये मान सकते हैं कि magnesium is best reducing agent than aluminium. तो इससे हम ये प्रिडिक्ट भी कर सकते हैं। ठीक है, अब अगर सारे मेटल का मैं रिड्यूसिंग बिहेवियर देखूं तो जो जितना नीचे होगा एलिंगन डायग्राम में वो उतना अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट होगा। तो सबको अगर मैं देखूं तो Mg सबसे अच्छा reducing agent, then aluminium, aluminium के बाद क्या, क्या आएगा, जिंक। ठीक है, जिंक के बाद आएगा कौन सा मेटल है, देखो ये आयरन की लाइन है ये वाली, तो उसके बाद आएगा आयरन, आयरन के बाद कौन सा है हमारे पास, कॉपर। तो ये इनका रिड्यूसिंग बिहेवियर इस तरह से होगा। समझ गए बात मेरी? या दूसरे शब्दों में हमें बोल सकते हैं कि Mg की जो ई नॉट वैल्यू होगी वो सबसे ज्यादा पॉजिटिव होगी, then aluminium, then zinc, then Fe और देन Cu, कम होती जाएगी। क्लियर हो गया भाई? तो जो नीचे होगा वो अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, जो ऊपर होगा वो, अ, थोड़ा सा उससे कम रिड्यूसिंग एजेंट है। क्लियर? अब इससे देखो क्वेश्चन कैसे आता है। देखो एक क्वेश्चन ऐसा है, consider the Ellingham diagram, which one of the following metal can be used as a reduce the alumina. Alumina को रिड्यूस करेगा कौन? एल्यूमिना कौन सा है? ये वाला है। तो बच्चों जो एल्यूमिना से नीचे होगा वही उसको रिड्यूस कर सकता है, तो आंसर हो जाएगा यहाँ पर Mg। ठीक है, क्योंकि Mg जो है ज्यादा अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है एल्यूमिनियम से, तो आंसर हो गया Mg। Zn, Fe और Cu की लाइन एल्यूमिनियम से ऊपर, तो ये एल्यूमिनियम को रिड्यूस नहीं कर पाएंगे, बल्कि एल्यूमिनियम इनको रिड्यूस कर देगा। Concept clear? सपोज हमने अभी ब्लास्ट फर्नेस पढ़ा था और उसमें हमने जो है आयरन का एक्सट्रैक्शन पढ़ा था। ठीक है, तो अब देखो ये आयरन की लाइन है यहाँ से और यहाँ तक जा रही है, ठीक है। और ये वाली लाइन जो है किसकी है, कार्बन मोनोऑक्साइड की, और ये वाली लाइन किसकी है, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है। तो यहाँ पर दो रिड्यूसिंग एजेंट है, एक है कार्बन और दूसरा है कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है। दोनों ही जो है आयरन को रिड्यूस करते हैं, ठीक है। अब टेम्परेचर बढ़ने से रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी में क्या चेंज आता है वो देखिए, है ना। क्या बोला मैंने, टेम्परेचर बढ़ने से रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी चेंज होती है। तो अभी देखो ये लाइन जो है कार्बन मोनोऑक्साइड की, ये वाली लाइन है और ये लाइन आयरन की है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड का डेल्टा जी ज्यादा नेगेटिव है, आयरन का डेल्टा जी कम नेगेटिव है। तो आयरन को कार्बन मोनोऑक्साइड आसानी से रिड्यूस कर देगा, ठीक है, क्योंकि इसके नीचे है ये, तो ये इसको आसानी से रिड्यूस कर देगा। लेकिन बच्चों यहाँ पर देखिए ये टेम्परेचर है कौन सा, एक हजार तिहत्तर केल्विन टेम्परेचर है। इस टेम्परेचर पे देखो, इस टेम्परेचर पे जो है ऊपर अब कार्बन मोनोऑक्साइड की लाइन ऊपर चली गई और Fe की लाइन नीचे आ गई। तो जो कार्बन मोनोऑक्साइड है वो केवल एक हजार तिहत्तर डिग्री के नीचे ही आयरन को रिड्यूस कर पाएगा। जैसे हम एक हजार तिहत्तर डिग्री के ऊपर पहुँचते हैं तो कार्बन मोनोऑक्साइड की लाइन देखो ऊपर हो गई और इसकी लाइन नीचे हो गई। इसका मतलब टेम्परेचर बढ़ने से कार्बन मोनोऑक्साइड का रिड्यूसिंग कैरेक्टर चेंज हो रहा है। समझ में बात आ रही? केवल कार्बन मोनोऑक्साइड तभी जाके आयरन को रिड्यूस करेगा जब टेम्परेचर एक हजार तिहत्तर से नीचे होगा। एक हजार तिहत्तर के ऊपर देखो लाइन चेंज हो गई, आयरन का डेल्टा जी ज्यादा नेगेटिव हो गया और कार्बन मोनोऑक्साइड का डेल्टा जी कम नेगेटिव हो गया। तो अब तो है कार्बन मोनोऑक्साइड का रिड्यूस करेगा, ना कि कार्बन मोनोऑक्साइड आयरन को। तो देखो क्या फर्क पड़ा, टेम्परेचर बढ़ने से रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी चेंज हो गई है। क्लियर? अब देखो इस लाइन को इमेजिन करो, कार्बन प्लस ओ टू वाली लाइन है। तो अभी देखो आयरन का डेल्टा जी ज्यादा नेगेटिव है बजाय कार्बन के डेल्टा जी से, तो यहाँ तक तो जो है आयरन को ये रिड्यूस नहीं कर पाएगा। लेकिन बच्चों हंड्रेड सॉरी एक हजार तिहत्तर केल्विन के बाद कार्बन की लाइन नीचे आ गई और आयरन की लाइन ऊपर हो गई। इसका मतलब क्या हुआ कि अब कार्बन का डेल्टा जी ज्यादा नेगेटिव है और आयरन का डेल्टा जी कम नेगेटिव है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि एक हजार तिहत्तर डिग्री केल्विन के बाद कार्बन आयरन को रिड्यूस कर देगा। समझे मेरी बात? क्योंकि उसका डेल्टा जी ज्यादा नेगेटिव है। तो बोलने का मतलब यह कि टेम्परेचर बढ़ने से रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी चेंज होती है, ठीक है ना। तो हम ये बोल सकते हैं कि below 1073 kelvin carbon monoxide can reduce iron oxide, but above 1073 kelvin carbon monoxide does not reduce iron oxide.
Then carbon reduce iron oxide, ध्यान रखना है ना, तो टेम्परेचर चेंज होने से रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी चेंज हो रही है। क्लियर हो गया। अच्छा, आपने ब्लास्ट फर्नेस में दो टाइप की रिएक्शन पढ़ी होगी। देखो, एक रिएक्शन जो कम टेम्परेचर पे होती है तो उसमें carbon monoxide as a best reducing agent होगा, ठीक है। कम टेम्परेचर पे देखो, कम टेम्परेचर पे यानी एक हजार तिहत्तर से नीचे। लेकिन अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो कार्बन मोनोऑक्साइड रिड्यूस नहीं कर पाएगा, तब हमें क्या करना पड़ेगा, कार्बन देना पड़ेगा, यानी कोक देना पड़ेगा। तो वो कोक जो है आयरन ऑक्साइड को आयरन में इजिली रिड्यूस कर देगा। क्लियर हो गया। तो high temperature carbon as a reducing agent काम करता है और लो टेम्परेचर पे carbon monoxide as a reducing agent काम करता है। क्लियर हो गया। तो इस तरह से टेम्परेचर के चेंज होने से रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी चेंज होती है। समझ में बात आ गई? चलो बहुत अच्छी बात है, इतना ही था इसमें।